Hello friends, welcome to the study stage तो आज की सुड़ों में हम लोग पर्यवाची सब्द को पढ़ेंगे Most important जितने भी पर्यवाची सब्द है उनको आज हम लोग पढ़ेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग समझते हैं कि पर्यवाची सब्द का मतलब क्या होता है जैसे कि आग यहाँ पे है तो आग का अगर पर्यवाची सब्द कहने का मतलब क्या हुआ कि आग को और किस-किस नाम से जाना दाता है इसका यहाँ पे चार नाम है इसका मतलब क्या यह नाम तो अलग-अलग है लेकिन अर्थ उसका एक ही होता है ठेक तो समान अर्थ वाले सब्द को हम लोग प्रेवाची सब्द कहते हैं तो पहले यहाँ पे पहला देखिए आग आग का अगर आपसे प्रेवाची सब्द पुछा जाए तो अगनी होता है, अनल होता है, जुआला होता है और पावक होता है यानि और भी बहुत सारे नाम है लेकिन अगर आपको एक्जाम में अगर पूछा जाए तो तीन यानि maximum जो है यहाँ पर तीन ही आपको उसका answer देना होता है तीन जो है sufficient होता है ठीक तो यहाँ पर आग का अगनी, अनल, पावक और ज्वाला चलिए आगे देखते हैं अगला यहाँ पर हमारा क्या है आख आख का परेवाची सब्द क्या होगा यहाँ पर हमने पहले से लिखके रखा है क्योंकि आपका जो समय यहाँ पर ज्यादा loss नो हो इसलिए पहले समय यहाँ पर लिखके रखा है तो आख का परेवाची सब्द होता है चक्छू, द्रिस्टी, नयन, नेत्र, लोचन और भी बहुत सा नाम है लेकिन यहाँ पर जो most important नाम है हम आपको बता रहे हैं आख का परेवाची सब्द चक्छू, द्रिस्टी, नयन, नेत्र और लोचन चलिए next देखते हैं, next यहाँ पर हमारा क्या है नदी, नदी का परेवाची सब्द यहाँ पर क्या होगा तो तटिनी, तरंगीनी, सेवालिनी, ठीक, आगे देखिए, आगे यहाँ पर हम लोग देखते हैं अगला यहां पर हमारा क्या है पक्षी, पक्षी का परेवाची सब्द क्या होगा, खग, पतंग, अंडज और विहग, चलिए आगे देखते हैं हम लोग, अगला हमारा क्या है, अगला हमारा पहाड, पहाड का परेवाची सब्द क्या होता है, तो पहाड का परेवाची गिरी परवत और धर पहाड को और किस नाम से जाना जाता है तो अचल गिरी परवत और धर इस सब का मतलब भी क्या होता है तो पहाड ही होता है चलिए आगे देखते हैं अगला है हमारा पानी पानी का प्रवाची सब क्या होता है तो जल नीर अमरित अम्बू पानी को और किस पानी को और दूसरा नाम है जल है नीर है अम्रित है और अंबू है और भी बहुत सारे नाम है लेकिन important डाम को समझे आप अब नेक्स्ट हमारा यहाँ क्या है अगला अगला है प्रित्वी प्रित्वी को और किस नाम से जाना दाता है या प्रित्वी का प्रित्वी का प्रित्वी का होगा तो भू भूमी धरा और धरती होता है प्रित्वी का प्रित्वी का प्रित्वी का प्रित्वी का प्रित्वी का प्रित्वी का प्रित्वी कमल का प्रहवाची सब्द क्या होता है तो कमल का प्रहवाची सब्द होता है जलज, पंकज, पुसकर, सरोज कमल का प्रहवाची सब्द जलज, पंकज, पुसकर और सरोज चलिए आगे देखते हैं अगला है हमारा यहाँ पे गंगा गंगा का परेवाची सब्द क्या होता है तो गंगा का परेवाची सब्द होता है देवनदी, भागीरथी, मंदाकिनी ये सब्द जो है गंगा के और दूसरा नाम है ठेक इसका मतलब ही क्या होता है तो गंगा और नेक्स्ट हमारा यहाँ पर अकास अकास का परेवाची सबन को हम किन की नामों से जानते हैं तो Honoma am Państwo Shankina Ouais ठेक क्छ Kind Nav न placeditelे हम नेक्ष्ट हमारा, यहां पी पुत्र यहां पे देखिते हैं, यहां तक हमने स्टेक हो गया लिखने में पूत्र का हमारा यहां पे यह वला से और यह जो है गनेश का पुरा नाम है तो पुत्र को और किस नाम से जाना जाता है पुत्र का परहवाचे सब्द क्या है तो यह वाला हम यहां पर लिखे हुए है पुत्र का पुत्र को बेटा लड़का सूत तनय और तनूज पुत्र का परहवाचे सब्द होगा बेटा पुत्र तनय और तनुज यहां पर गनेश गनेश को और किस नामों से जाना जाता है तो गनेश का परहवाचे सब्द क्या होगा तो एकदंट गजानन लंबोदर विनायक गनेश के और यह दूसरे नाम है ठीक नेक्स्ट है मना यहां पर चंद्रमा जो लास्ट है चंद्रमा का यहां पर परहवाचे सब्द क्या होगा तो इंदू कलाधर निसाकर राकेश चंद्रमा का परहवाचे सब्द है इंदू कलाधर निसाकर राकेश तो यह सब सारे इंपोर्टन जितने भी इंपोर्टन थे मैं यहाँ आप अच्छे तरीके से याद हो गई होगे और यह समझ में आगया होगा कि प्रेवाच्ची तरीके से लिख लेजिए जो आपके जो भी following are in the exam पोAgnes एक्जान्याँ उट्सकेशन है बहुत थे इंप्व Hijम हो पहोंठ है तो अगर विडियोषक चमें को सब्सक्राइब जरूर किजएगा थेंक यू